नमस्कार बच्चों, welcome to E-LEARN, a unique education provider. आज हम कक्षा तीन विषय हिंदी पाठ संख्या तीन जिसका नाम है बुद्धि का बल, इसके प्रश्न उत्तर को पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पाठ संख्या तीन बुद्धि का बल। पहला प्रश्न है, चिड़ा और चिड़िया क्यों दुखी थे? इस पाठ में चिड़ा और चिड़िया नाम के दो कैरेक्टर थे, वो दुखी क्यों थे? तो इसका उत्तर है कि चिड़ा और चिड़िया के अंडों को हर बार सांप खा जाता था, इसलिए वे दुखी थे। अब चिड़ा और चिड़िया के जो भी अंडे थे उनको हर बार सांप आकर के खा जाता था, इसके लिए वो दुखी थे। दूसरा प्रश्न है, चिड़े ने चिड़िया को समझाते हुए क्या कहा? जो चिड़ा था उसने चिड़िया को क्या समझाया? तो चिड़े ने कहा कि हम लोग शरीर से भले ही सांप से कमज़ोर हो, यानी हम शरीर से चाहे इस सांप से ज़रूर कमज़ोर हैं, लेकिन बुद्धि से हम इस सांप को मार सकते हैं। हमारा शरीर भले साथ न दे लेकिन हम लोग बुद्धि का उपयोग करके इस सांप को मार सकते हैं। तीसरा प्रश्न है, सांप किस प्रकार मारा गया? अब सांप लास्ट में मर गया था, अब वो कैसे मरा? तो इसका उत्तर आपको इस कहानी को पढ़ना है और इस कहानी को पढ़ करके आपको इसका उत्तर देना है। अब बड़े प्रश्न हैं। पहला, घोंसले में अंडे न पाने पर चिड़िया ने रोते हुए क्या कहा? यानी घोंसले में उसने अंडे नहीं देखे तो चिड़िया रो, रोते रोने लगी और रोते हुए उसने क्या कहा कि चिड़िया ने रोते हुए कहा कि मेरे अंडों को हर बार सांप खा जाता है, अब कुशल इसी में है कि हम इस पेड़ को छोड़ दें। अब चिड़िया ने रोते हुए कहा कि मेरे अंडों को हर बार ये सांप आकर खा जाता है, अब हमारी भलाई इसी में है कि हम लोग इस पेड़ को छोड़ करके कहीं और चले जाए। दूसरा प्रश्न है, नदी कहाँ बहती थी? तो इसका उत्तर है, नदी सुंदर उपवन में बहती थी। उपवन का मतलब होता है बगीचे में। नदी सुंदर बगीचे में बहती थी। तीसरा है, रानी वहाँ क्यों जाती थी? जो रानी थी वो उस उपवन में क्यों जाती थी? तो इसका उत्तर है, रानी अपनी सहेलियों के संग वहाँ नहाने जाती थी। यानी वो रानी वहाँ पे अपनी सहेलियों के साथ में वहाँ पे नहाने के लिए जाती थी। प्रश्न चौथा है, चिड़े ने किस अवसर का लाभ उठाया? जो चिड़ा था उसने कौन से मौके का फायदा उठाया? तो जब रानी नहाने गई तो चिड़ा रानी का हार लेकर उड़ गया। अब जब रानी जो थे रोज की तरह वो नहाने के लिए नदी के अंदर गई तो रा, रानी का जो हार था वो चिड़ा लेकर के उड़ गया और वह हार सांप के बिल में डाल दिया। अब सांप के बिल में उस हार को लेकर के डाल दिया। बाद में सैनिकों ने हार को लेने के लिए उस सांप को मार डाला, यानी वो सांप जो बिल के अंदर था तो बिल के बाहर उस हार को फेंक दिया चिड़े ने। उसके बाद सांप को बाहर निकाला और उन सैनिकों ने हार लेने के लिए सांप को मार दिया। प्रश्न पांचवा है, चिड़ा और चिड़िया प्रसन्न क्यों थे? अब वो दोनों खुश क्यों थे? तो चिड़ा और चिड़िया अपने दुश्मन सांप से सदा के लिए छुटकारा पाने के कारण प्रसन्न थे। यानी अपने जो दुश्मन था वो सांप से हमेशा के लिए उन्होंने छुटकारा पा लिया, यानी सांप अब मर गया था, इसीलिए वो दोनों खुश थे। अब इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है, यानी आपने ये जो कहानी पढ़ी बुद्धि का बल, इससे आपको क्या सीखने को मिलता है? तो इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि बुद्धि के द्वारा हम लोग बड़े से बड़े कार्य को भी कर सकते हैं। नहीं, जब हमारे पास बुद्धि है, हमारे पास अक्ल है, तो हम लोग बड़े से बड़ा काम भी बहुत ही सहज यानी सरल तरीके से कर सकते हैं। अब है भाषा की बात। री एक स्वर है, इसकी मात्रा ये है, तो इसका वर्ण विच्छेद को आप लोग समझना, यानी शब्दों को अलग अलग करने का समझना। जैसे व प्लस री बराबर व्री, क प्लस री इक्वल टू क्री और म प्लस री इक्वल टू मृ। तो आइए अब इसके शब्दों को अलग करते हैं। तो जैसे ये लिखा हुआ तृण, तो त प्लस री प्लस हण प्लस अ, ये पूरा नाम बना मिला करके बना तृण। उसी प्रकार से ग्रह, तो ग प्लस री प्लस ह प्लस अ, तो इन सबको जोड़ करके बना ग्रह। इसी प्रकार से दो शब्द री की मात्रा वाले शब्द लिखने हैं आपको। जैसे एक लिखा हुआ कृषि, तो पहला लिखा है हमने सृष्टि और दूसरा लिखा है हमने गृह। अब प्रश्न तीसरा, बहुवचन लिखना आपको। मैंने लि, एक में लि, मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पे, देखो जैसे घोंसला है तो इसका बहुवचन होगा घोंसले, गहना तो इसका बहुवचन होगा गहने। अब सहेली जो है वो स्त्रीलिंग शब्द में आता है, तो इसके लिए स्त्रीलिंग शब्द के लिए जो बड़ी की मात्रा है वो छोटी हुई हो जाएगी और पीछे या लग जाएगा, तो ये हो जाएगा इसका बहुवचन। तो ये स्त्रीलिंग है। जैसे जोड़ा तो जोड़े, कपड़ा कपड़े, इसी तरह से रानी तो रानियाँ, ये छोटी की मात्रा हो गई और पीछे या लग गया। इसी तरह से अंडा तो अंडे, डाली डालिया, ये भी स्त्रीलिंग है, छोटी की मात्रा हो गई, पीछे या आ गया। पत्नी पत्नियाँ, ये भी स्त्रीलिंग है। दाना दाने, लाठी लाठिया, ये भी स्त्रीलिंग है, पीछे या की मात्रा और ई की मात्रा छोटी हो गई। नदी और नदिया, ये भी स्त्रीलिंग है, पीछे आ की मात्रा, आ की मात्रा आ गई और चंद्र बिंदु आ गया। अब दो दो पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। जैसे सांप है तो सांप का एक और पर्यायवाची भुजंग, व्याल और सर्प, ये मैंने तीन लिख दिए हैं।
ये सांप के पर्यायवाची शब्द हैं। अब पक्षी के खग, विहग और संचर, ये मैंने इसके पर्यायवाची शब्द लिख दिया, आपको अपनी बुक में भरना है। अब आगे प्रश्न है कि एक शब्द के दूसरे अर्थ जानिए, यानी जो हार शब्द है इसके दो अर्थ आपको समझना है। तो सबसे पहले हार यानी माला भी होती है जो हम लोग गले में पहनते हैं, और दूसरा हार यानी हार जाना यानी पराजय होना यानी हमारी हार हो जाना। तो एक ही शब्द के दो अलग अलग मतलब हमने जाने। इसी प्रकार से पर, तो पर का मतलब पंख भी होते हैं पक्षियों के, और पर का मतलब परंतु भी होता है। इसी प्रकार से बिल, तो बिल का एक और शब्द रसीद होता है, रिसिप्ट होता है, और बिल का दूसरा शब्द होता है बिल, जो चूहे का घर होता है। अब वाक्य में सही शब्द भरना है और इसके अर्थ लिखना है। जैसे माँ ने मोतियों का खरीदा, अब माँ ने मोतियों का जो पीछे आया हुआ था क्या खरीदा, हार खरीदा, तो माँ ने मोतियों का हार खरीदा। इसी प्रकार से चिड़िया के खाली जगह बहुत सुंदर है। अब चिड़िया के क्या सुंदर है, तो पर, पर का मतलब मैंने पहले ही बताया है, पर का मतलब होता है उसके पंख। इसी प्रकार से दौड़ में मैं सबको देता हूँ, खाली जगह है यहाँ पे, दौड़ में मैं सबको क्या देता हूँ, हरा देता हूँ मैं सब, पराजय, हार जिसको बोलते हैं। मेरा मित्र भी दौड़ा, खाली जगह मुझे न हरा सका, मेरा मित्र भी दौड़ा, पर इसका मतलब है परंतु, उस पर का मतलब अलग था और इस पर का मतलब होता है किंतु, मेरा दोस्त भी दौड़ा था लेकिन वो मुझे नहीं हरा सका। अब प्रश्न छठा है, पति पत्नी दिन भर जंगल में दाना चुगने जाते। अब इसमें दिन भर जो है इसका मतलब होता है पूरे दिन। तो इसी तरह से तीन शब्द हमें लिखने हैं। तो जैसे दिन भर लिखा हुआ था तो एक है रात भर यानी पूरी रात, सप्ताह भर यानी पूरा सप्ताह, मास भर यानी पूरा महीना, और वर्ष भर यानी पूरा साल।